दिल्ली के यूथ की खास बात यह है कि वो एनर्जेटिक है, वो कुछ करना चाहता है। देश भर के किसी भी शहर से आके दिल्ली में लोग रहना चाहते हैं। ये उसकी खासियत है कि वो एम्बिशियस है, वो ज़िंदगी में कुछ हासिल करना चाहता है। तो दिल्ली सरकार ने उसी एम्बिशन को, उसी जील को ध्यान में रखते हुए उनके लिए बहुत सारी योजनाएँ बनाई हैं, जिसमें से सबसे इम्पोर्टेंट है कि एजुकेशन। उसको जो एजुकेशन मिले वो क्रिटिकल थिंकिंग की मिले, उसको एनालिटिकल स्किल की मिले, वो हर चीज़ को एनालाइज करना जाने, केवल समराइज करना नहीं जाने। तो यूथ में वो पावर होनी चाहिए कि वो चीज़ों को एनालाइज कर सके, सिर्फ समराइज ना करे, और वो हम डेवलप कर रहे हैं दिल्ली में। दूसरा, हम ये चाहते हैं कि दिल्ली का युवा नौकरियों के पीछे नहीं भागे, बल्कि वो खुद नौकरियाँ क्रिएट करे। और इसी के लिए हमने दिल्ली में बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम शुरू किए हैं जहाँ लोग केवल नौकरियाँ ढूंढते ना घूमें, बल्कि आराम से बैठ के कहें कि चिंता मत करिए, हम अपने लिए सर्वाइवल का सिस्टम बनाएँगे और नौकरियाँ क्रिएट करेंगे। हमारी स्टार्टअप पॉलिसी, हमारे दिल्ली की इंडस्ट्री पॉलिसी, हमारी पूरी इकोनॉमिक पॉलिसी इसी पे खड़ी हुई है कि हमारा युवा नौकरियों के पीछे नहीं भागेगा। और शायद उसी का परिणाम है कि आज दिल्ली के युवा की पर कैपिटा इनकम देश में सबसे ज़्यादा है। 2047 के इंडिया में, 2047 की दिल्ली में हम ये चाहेंगे कि जो दिल्ली का यूथ हो उसकी पर कैपिटा इनकम उस वक्त के सिंगापुर की पर कैपिटा इनकम के बराबर होनी चाहिए। ये हमारा दो की दिल्ली को लेकर विजन है कि यहाँ जो व्यक्ति रह रहा है, जहाँ खासतौर से जो यूथ यहाँ रह रहा है, वो उतना पैसा साल में कमाना होना चाहिए जितना उस वक्त दो में सिंगापुर का एक युवा कमा रहा होगा। और उसका पूरा रोड मैप हमने बनाया है कि कैसे उसको एजुकेशन दी जाएगी, कैसे उसको इंडस्ट्री स्टार्टअप पोजीशन से उसको आगे बढ़ाया जाएगा। लेकिन ये सिर्फ कहने से नहीं होगा, इसमें युवाओं को एक बड़ी जिम्मेदारी निभानी पड़ेगी। दो की दिल्ली या दो का भारत कैसा होगा, इसके लिए युवाओं को बहुत बड़ी भूमिका निभानी पड़ेगी। सिर्फ ये सोचना कि मेरी इनकम दो में सिंगापुर के युवा के बराबर हो जाएगी, उससे कुछ नहीं होगा। युवाओं को अपनी इनकम, अपने कैरियर, अपनी पर्सनल लाइफ से ऊपर उठ के दिल्ली की लाइफ, देश की लाइफ के बारे में सोचना होगा। अगर दिल्ली की लाइफ और देश की लाइफ के बारे में युवा सोचने लगेंगे तो दिल्ली की प्रॉब्लम्स भी सॉल्व होंगी और दिल्ली के लोगों की इनकम भी बढ़ेगी। हम इस दिशा में काम कर रहे हैं। अगले 25 साल का जो हमारा प्लान है उसमें हम युवाओं को ट्रेनिंग देने से लेके, युवाओं को इकोनॉमिक एक्टिविटीज में जोड़ने से लेके एक विजन से जोड़ रहे हैं। It's not about their own career, it's not about their own life, it's about Delhi people life, it's about cities, countries life. तो उसमें लेक भी हैं, उसमें साफ सुंदर सड़कें भी हैं, उसमें स्पोर्ट्स भी है, उसमें मार्केट्स भी हैं, उसमें साइंस एंड टेक्नोलॉजी भी है, नए रिसर्च भी हैं। ये सब कर रहा होगा हमारा युवा और उसके बेस पर अपनी इनकम को वहां लेके जाएगा जहां उस वक्त सिंगापुर का युवा बैठा होगा।
देखिए, आज अगर आप पिछले 20-25 साल में दुनिया भर में छाई कंपनियों के बारे में सोचें, मैं 300 साल पुरानी या 100 साल पुरानी इंडस्ट्री की बात नहीं कर रहा, पर आप ये देखें कि पिछले 20 साल में, पिछले 25 साल में एक कोई कंपनी आई और उसने सारी दुनिया के लोगों को अपना बना लिया। सारी दुनिया में इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ कर रही है, सारी दुनिया में जॉब्स दे रही है, सारी दुनिया में पॉपुलर है। You can name it, Facebook, Twitter, YouTube, ये सारी ऐसी कंपनियाँ हैं और सिर्फ IT sector की नहीं है। आप एलन मस्क की कंपनियाँ देख लीजिए, आप अमेजन जैसी कंपनियाँ देख लीजिए, आप अलीबाबा जैसी कंपनियाँ देख लीजिए, ये सारी की सारी वो कंपनियाँ हैं जो पिछले 20-25 साल में आई और उसके बाद सारी दुनिया में छा गई। ये कंपनियाँ कब शुरू हुई? ये सब कंपनियाँ उस वक्त शुरू हुई जब इनके प्रमोटर्स किसी कॉलेज में पढ़ रहे थे, कहीं एजुकेशन ले रहे थे। हमारे देश के युवाओं में एक कमी मुझको दिखती है, वो है एंटरप्रेन्योरियल माइंडसेट की। कुछ करने की हिम्मत तो रखते हैं, कुछ करना भी चाहते हैं, लेकिन उनका जो माइंडसेट है वो खुद करने का नहीं होता है। तो खुद करने का माइंडसेट बने हमारे देश के युवाओं में, उसी से देश की बड़ी-बड़ी कंपनियाँ निकलेंगी, उसी से देश के बड़े-बड़े बिजनेस निकलेंगे, दुनिया के बड़े-बड़े बिजनेस निकलेंगे। तो मैं चाहता हूं कि हमारी यूनिवर्सिटी में जो युवा पढ़ने जाए वो उस माइंडसेट के साथ जाए जिसे हम एंटरप्रेन्योरशिप माइंडसेट कहते हैं। इसलिए हमने अपने स्कूल के बच्चों को कहा है कि आप अपने बिजनेस आइडियाज लेके आइए, आपके बिजनेस आइडिया को सरकार सीड मनी देगी। हमारे स्कूलों में तीन लाख बच्चे पढ़ते हैं। इन तीन लाख बच्चों को जब हमने कहा कि अपने बिजनेस आइडिया लेके आइए, तो इन्होंने इक्यावन हजार कह सकते हैं कि इक्यावन हजार टीम्स बनाई, इक्यावन हजार कंपनियाँ बनाई। Fifty one thousand companies have been formed by Delhi government schools. Delhi government is giving them seed money of 60 crore rupees. इन इक्यावन हजार कंपनियों को हम 60 करोड़ रुपए का सीड मनी दे रहे हैं और बच्चे यूनिक यूनिक आइडिया लेके आ रहे हैं। मैं कोई बहुत बड़ी बात नहीं कहना चाहता, लेकिन शायद देश के नहीं दुनिया के इकोनॉमिक भविष्य का इतिहास हम गवर्नमेंट स्कूल्स में आज लिख रहे हैं। यहीं से जो इक्यावन हजार इस साल कंपनियाँ बनी हैं, उसके बाद और बनेंगी, हर साल इस तरह की कंपनियाँ बनेंगी। इन्हीं में से अगले 20-25 साल की वो कंपनियाँ निकलेंगी जो अगले 20-25 साल में दुनिया के इकोनॉमिक फलक पे छाएँगी। सफल आदमी वो होता है जो सबके बारे में सोचता है। एक अच्छा लीडर वो होता है जो सबको साथ लेके चलता है। आप सिर्फ अपने कैरियर के बारे में, अपनी फैमिली के बारे में ना सोचें, पूरे देश को फैमिली मान के चलें और पूरे देश के बारे में सोचें, ह्यूमैनिटी के बारे में सोचें। ये आज के युवाओं से अपेक्षा है और ये आज के युवाओं की ज़रूरत भी है। You For Youth कार्यक्रम उस दिशा में एक बहुत बड़ी पहल है कि आप अपने बारे में ना सोचते हुए, अपना काम करते हुए सिर्फ अपने बारे में ना सोचें, बल्कि सबके बारे में सोचें और कुछ करें। हमारे युवाओं में कुछ करने का जज्बा है, हमारे युवाओं में कुछ करने की चाहत है, लेकिन उस चाहत को एक प्लेटफॉर्म मिल रहा है पीवीआर के इस इनिशिएटिव से, You For Youth इस प्रोग्राम से। मैं बहुत शुभकामनाएँ देता हूँ पूरी की पूरी टीम को और उन युवाओं को जो इस कार्यक्रम के माध्यम से जुड़ेंगे। ये युवाओं को किसी प्लेटफॉर्म से नहीं, बल्कि ये युवाओं को किसी, आ, मैं कह सकता हूँ ये युवाओं को देश से जोड़ने का एक कार्यक्रम है।
PVR NEST और डेक्कन यूनिवर्सिटी ने मिलकर ये जो इनिशिएटिव लिया है you For Youth, देश के युवाओं को एक प्लेटफॉर्म देने का कि वो देश के बारे में सोचें और अपने आइडियाज़, अपने थॉट्स शेयर करें कि क्या होना चाहिए, कैसे होना चाहिए, क्यों होना चाहिए, किस तरह से किया जा सकता है, ये काम को करने का नया तरीका क्या है, या पहले से जो हो रहा है उसमें कहाँ अधूरापन है, उसको कैसे भरा जा सकता है। उसके बहुत प्रैक्टिकल आइडियाज आपके पास होंगे, बहुत क्रिटिकल आइडियाज आपके पास होंगे। उन आइडियाज को आप You For Youth में शेयर कीजिए और PVR NEST की टीम, डेक्कन यूनिवर्सिटी की टीम उसको एनालाइज करके दिल्ली सरकार तक भी लाएगी। और I can assure you कि आपके जो भी आइडियाज होंगे उन आइडियाज का मंथन करके हम दिल्ली को बनाएंगे, दिल्ली को खड़ा करेंगे।